हेलो क्लास सेवंट मैं आपकी टीचर दुहिंदर को और मैच कराऊंगी और एकसरसाइज 2.1 आपकी आपने अच्छी तरह से कर ली होगी और फियर भी कर ली होगे कोश्चन्स अब हम कोश्चन नमर सॉरी एकसरसाइज 2.2 करेंगे एकसरसाइज 2.2 का 1st question और 2nd question जो है ना match the following है जैसे यहाँ पर 4 options दे रखी है 1,2,3,4 आप हमें बताना है कि यह 4 का fraction यहाँ पर कौन सा बनता है ठीक है तो आप simply देखो मैं आपको पता है कि जो multiply करते हैं fraction में वो सामने सामने करते हैं यह 2 वंदा 2 और 5 यह जाएगा 2 वंदा 2 और 2 यह जाएगा 2,3,6 और 3 और अगर इसका अंसर निकालें तो यह जाएगा 3 upon 4 यहाँ पर लिख देती है चीक है इसको आप notebook में नहीं भी करोगे तो चलेगा चीक सिरफ समझ लो आपको समझने का काम करना है यहाँ पर आप देखो question number part 1 में जो है अब वो बता रहा है कि 2 ये ऊपर वाला number जो होता है shaded part होता है shaded part, नीचे होता है total part, total part हर किसी में 80 होगा चीक है अब आप देखो shaded part 2 और total part 5 होने चाहिए तो इसमें तो 3 पार्ट है, इसमें 2 पार्ट है टोटल, इसमें 4 और इसमें 5 है तो first वाला किस से match खाता है first concept d से match खाता है क्योंकि 1,2,3,4,5 5 total हो गए यहां भी 5 total है और कितने part shaded है यहां पर 2 part shaded चाहिए थे तो 2 ही part यहां पर shaded है ठीक है first part हो गया second part में देखो total होने चाहिए 2 ठीक है 2 ही होने चाहिए और 2 ही shaded part है यह रहा दो ही होने चाहिए और 2 ही shaded part है यहां पर 1 और यह 2 तो यह मेरा हो गया second part का आंसर ठीक अब यहां देखो total जो है 6 part shaded होने चाहिए shaded part 6 होने चाहिए मैंने यहां पर आपको लिख दिया shaded part 6 होने चाहिए और नीचे वाला total part है 3 तो यह देखो एक दो तीन तीन हो गया और shaded part कितने है 6 1 2 3 4 5 6 तो यह मेरा हो गया third part का आंसर ठीक फोर्थ पार्ट में है 3 upon 4 जो बच गया अब यह मेरा बच है 4 total है तो 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 4 total हो गया और तीन पार shaded है तो 1 2 और 3 तो यह मेरा हो गया fourth part यहाँ पर मेरा question number 1 done हो गया अब आप करेंगे question number 2 ठीक question number 2 में भी यह है some picture a to c a, b, c दे रखिये pictures are given below बताना है कौन सा कौन सा अब यहाँ पर भी वही है total part नीचे वाला number और उपर वाला होता है shaded part shaded part हर किसे में यही रहेगा आपका total part और shaded part नीचे वाला number जो होगा total part होगा उपर वाला number जो होगा वो shaded part होगा अब देखो first वाला जो बोल रहा 3 upon 5 है तो वो किस से match खाएगा आप देखो 3 upon 5 5 total होने चाहिए तो यहाँ पर देखो एक पार यहाँ देखो आप यहाँ total है 1, 2, 3, 4, 5 5 total हो गए और shaded part वो कितने बोल रहा है 3 तो 1, 2, 3 तो यह मेरा हो गया first का answer ठीक second का answer देखो आप total part जो होने है हमारे 3 चाहिए और shaded part मेरे 2 चाहिए ठीक है तो टोटल part 3 होने चाहिए 1, 2, 3 और shaded part कितने होने चाहिए 2 होने चाहिए बस इसको आपको समझना है कि total part और shaded part क्या होता है बस यह question करने की जुरुद नहीं है notebook में सिरफ समझ लेना ठीक और जो बच गया यह वाला तो यह वाला इसी को हो जाएगा third part question done